दोस्तों, कोई सा भी टीवी हो अमेजॉन फायर टीवी स्टिक ही क्यों ना हो, उसके अंदर अपने laptop या कंप्यूटर का स्क्रीन कैसे कास्ट करना है? मतलब कि laptop का स्क्रीन आप कैसे टीवी में देख पाओ या टीवी को भी laptop में कैसे देख पाओ, ये चीज़ मैं बताने वाला हूँ, पूरा वीडियो देखना। सबसे पहले अपने laptop में एनी डेस्क नाम का आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा। ये एप्लीकेशन आपको गूगल पर बड़ी आसानी से मिल जाएगा। एनी डेस्क वालों की ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ से देख सकते हो स्क्रीन पे एनी डेस्क डॉट कॉम वाली वेबसाइट पर मैं गया और यहाँ पे डाउनलोड नाउ का ऑप्शन आ रहा है। जैसे इस पर क्लिक कर दूंगा मैं, क्योंकि आईडीएम मेरा क्रोम ब्राउज़र में एक्सटेंशन जुड़ा हुआ है, तो स्टार्ट डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है आईडीएम से। यहाँ पे एनी डेस्क जो है इंस्टॉल करके मैंने पहले से रखा हुआ था, मैंने आपको डाउनलोड करना बताया कहाँ से करना है। डेस्कटॉप पे आप देखेंगे तो एनी डेस्क नाम का ऑरेंज कलर का ऊपर यहाँ पे बना हुआ है, इसको क्या करेंगे, ओपन करेंगे। और टीवी में भी थोड़ी बहुत सेटिंग्स करनी है, वो मैं बताऊंगा। टीवी दोस्तों आपका कोई सा भी हो, एमआई का टीवी हो या Realme का टीवी हो या फायर टीवी स्टिक, सब में हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे एनी डेस्क ओपन हो गया हमारे कंप्यूटर में। और टीवी के अंदर आपको क्या करना है, सर्च करना है एनी डेस्क। अगर आपका एमआई या Realme इन सब का कोई टीवी है तो प्ले स्टोर होगा, वहाँ पे आप सर्च करिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं एनी डेस्क मैंने सर्च किया, मेरे अमेजॉन फायर टीवी स्टिक है, इसके ऊपर एनी डेस्क जैसे मैं इंस्टॉल कर लूँगा तो इंस्टॉल होने के बाद ये इस तरीके का ओपन होगा। देख सकते हो यहाँ पे इसका एड्रेस दिखा रहा है two zero three zero zero three eight seven zero. ये मतलब एड्रेस है मेरे एनी डेस्क का, जिसको मतलब कोई भी एक्सेस कर पाएगा। अगर ये एड्रेस मैं अपने कंप्यूटर में डालूंगा तो टीवी की स्क्रीन कंप्यूटर में आने लगेगी। और कंप्यूटर में देख सकते हो nine one zero six nine one three six करके आ रहा है। ये मेरे कंप्यूटर का जो है कोड है। इसको मैं अगर टीवी में यहाँ पे जहाँ पे रिमोट एड्रेस लिखा हुआ है यहाँ पे देख सकते हो मैंने दर्ज कर दिया है nine one zero six nine करके। और यहाँ से मैं आगे फॉरवर्ड वाले पे क्लिक करूँगा टीवी के रिमोट की मदद से, तो यहाँ पे ये परमिशन मांगेगा मेरे laptop में। laptop में मेरे यहाँ पे आ चुका है एक्सेप्ट या डिक्लाइन करने का, तो एक्सेप्ट कर दूंगा तो क्या होगा, वहाँ पे मेरा जो स्क्रीन है शेयर होने लगेगा मेरे अमेजन फायर टीवी स्टिक पे। यहाँ पे साउंड वगैरह का भी ऊपर परमिशन पूछ रहा है, साउंड वगैरह देना ही नहीं देना, तो ये सारी चीज़ें आप डिटेल में देख सकते हैं। अभी आप देखिए मेरे laptop की स्क्रीन टीवी पे जो चल रही है। तो ये था तरीका कैसे आप आसानी से अपने laptop का स्क्रीन टीवी पे शेयर कर पाएँ। थोड़ा बहुत डिले होता है गेम वगैरह में, उसके लिए वायर से करना होगा। मिलते हैं अगले किसी काम की वीडियो में, तब तक चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा।